नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त संकर स्रीवास्तव दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको म्यूजिक ट्रेक बनाने के लिए खूब सारे लूफ्स दूँगा अर्था धोलक का, मिर्दं का, तबला का, गितार का, सितार का इस प्रकार के खूब सारे लूफ्स दूँगा डिस्क्रेप्शन में लिंक दूँगा, जहां से आप डाउनलोड कर पाएंगे लेकिन हाँ, उसमें एक पासवर्ट होगा, जो इसी वीडियो में मैं बताने बाला हूँ इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिए और हाँ, इस वीडियो में मैंने वो पासवर्ट वाला जिप फाइल जो है, वो कैसे क्रियेट किया है एक सॉप्टेर की मदद से, उसका अभी पूरा पूरा सिखाऊंगा इसलिए वीडियो को पूरा देखिए नाव लेजेबल के साथ साथ, इंटरेटाइनमेट दोना ही होने वाला है तो सबसे पहल हमें क्या करना है, जिप फाइल बनाने के लिए एक सॉप्टेर चाहिए जिसका नाव विंडर है, उसे हम डाउनलोड करना सिखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ जो इंटरनेट है, हमने चालू कर रखा है, आप भी कर लिजिएगा इंटरनेट चालू करने के बाद, कॉंपिटर का एक सेटिंग हमें बंद करना होगा, तभी वो फाइल फाइल फॉम डाउनलोड कर पाएंगे इसके लिए मैं गया करता हूँ, सर्च बक्स में लिखता हूँ, विन्डोज डिफाइंडर, विन्डोज डिफाइंडर, यहाँ पर आगे है, विन्डोज डिफाइंडर सेकुरीटी सिंटर, इसको हमें ओपन कर लेना है, ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का आपको दि करने के बाद हम चलते हैं इन्टरनेट में इसके लिए मैं प्रॉम ब्राजर के उपर क्लिक करकर प्रस्क्राइब कर सकते हैं अगर करते रहेंगे और पूरा पुनड़ाएंव आपका खतम कर देगा ठीक है लिए यह हमेंसा रखेंगा जब आपको अपडेट करना हो तो बात alignução कट कर देते हैं क्ट करने बद मैं क्या करता हूं ऊसंदा गूगल पर जाता हो Google पर जाने के बादम एक वैबसाइट पर चलसा जाता हूँ जिसका नम है में आने के बाद मैं यहां से इसका अंदर आ जाता हूं यहां पर मैं सर्च कर लेता हूं यहां पर एक सॉप्टेयर आ चुका है दोस्तों मैं इसके उपर क्लिक करके से डाउनलोड करने के लिए अगर आपको फिरी बर्जन चाहिए इसी सॉप्टेयर के अंदर यह वाला विडियो जो है आप अपने आप एक बार क्लिक कर दूंग आपने आप यह डूंप्स цен आयेंगे तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं हमारा फोल्ड कर नाम पुछ रहा हो आप बाद में हम इसे delete कर देंगे क्योंकि इसमें वाइरस लाने की पूरा चांस रहती है तो मैं इसे कर लेता हूं तो दोस्तों यह पूर्ण रूप से यहां पर आ चुका है अब मैं क्या करूंगा यहां से cut कर दूँगा करने के बाद मैं अपना internet connection भी तोर लेता हूं अर्थाद disconnect कर देता हूं मैं अपना file में चला जाता हूं double click करके file में मैं आ चुका हूं मैंने save किया था अपना pen drive लगाया उसमें किया था और यहां software गंदर किया था यहां पर others नाम्स हैं एकिंपर किलिक करना है और यहां से डəकली प् KIM एक्सट्रक्ट करते हैं करना है तो डिर्व में कर सकते हैं यह बार के लिए और दूसरा वाला तो मैं D में ही ले लेता हूं, D में तो खोब सारे है, E में, हाँ E में ले लेता हूं, ओके, तो मैंने E Drive चुन लिया है, और यहां से Folder Select करने के लिए बोल रहा है, तो मैं एक Folder ही बना लेता हूं, ओके, तो मैं यहां से Folder बना लिया और इसमें जैसे हमने एक्स्राक्ट किया आटोमेटिक उस फोल्डर में यहां पर एक्स्राक्ट होकर आ चुके हैं इमें अब मैं क्या करूँगा इसके ऊपर डवल क्लिक करूँगा डवल क्लिक करनेक बाद हमारे सिस्टम जह 64-bit का है अगर आपको पता नहीं आपका सिस्टम कौन सा है तो आप directly जो है, पहले ही आ देखे, यहाँ पर किलिक करूँगा, right में यहाँ आ जाएंगे, और यहाँ सापको क्या करना है, right किलिक करके, system का properties में जाकर देख लेना है, कि आपका system कितना बेट का है, यहाँ देख सेकता है, 64-bit का है, ओके, तो हमने 64-bit वाले ही किये हैं, तो म मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, मैं 64-bit वाले को क्या करूँगा, यह वाला जो software है, इसको install कर लोगा, तो मैं क्या करूँगा, इसका, right किलिक करूँगा, और run as administrator को पर मैं किलिक कर लोगा, उसके बाद yes कर लोगा, तो हम yes करेंगे, तो हम से पूछेगा, कि आपका जो है, कह यहाँ पर save करना है, तो मैं यही रहने देता हूँ, क्योंकि हमें यह जाइद दिन तक रखना नहीं है, तो उसके बाद मैं install कर लेता हूँ, यह install हो चुका है, अब ओके कर देता हूँ, यह यहाँ पर देख सकते है, यह install हो चुका है, तो दोस्तों हमारा software जो है, छोटा व देदेंगे, उस सभी को अगर आप download कर लेते हैं, तो आसानी से आप music track पूरा का पूरा हमारे music से ही बना सकते है, ठीक है, एकदम फिरी है, कोई पैसा नहीं लेगेगा आपको, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, direct हमारा loops है, मैं उसमें आ जाता हूँ, तो मैंने loops रखा था, यहाँ व्लूप से एक folder के अंदर, तो मैं यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर आने के बाद, मैं साइट E में रखा था, E में alls के अल्च के अंदर,Ó alls के अंदर यहाँ पर loops है, यहाँ पर file loops के अंदर मैंने साड़ फारे loops रखे हैं, ठीक है, तो मैंने इतना loops रखा है, तो तो साथ साथ loops मैं एक में दे देता हूँ क्योंकि क्या है कि अगर मैं 14 एक बार में दिया तो हमारा file size बहुत बरा हो जाएगा और मेरा सारा MB खा जाएगा साथ को हमने सेलेट किया और add to archive को उपर मैं क्लिक कर देता हूँ जैसे हमने क्लिक किया आप हमसे पूछ रहा है कि आपको क्या क्या बनाना है तो मैंने इसका नाम तो यही रखा है आपको क्या बनाना है जिब भी बना सकते हैं और रार भी बना सकते हैं तो मैं आपको जिब देता हूँ क्योंकि जिब जो है आसानी से mobile के अंदर भी और computer के अंदर भी extract हो जाएंगे तो मैं इसके ओपर किलिक कर दिया और यहाँ पर मैं दिखा चुका है और यहां से जिब फाइल है अब मैं यह से क्या करूंगा ओके कर दूँगा जैसे मैंने ओके किया यह जो है आनी से आप जो है music बना पाएंगे आपने देखा किस प्रकार से हमने यह वाला जो है जीब फाइल क्रियेट किया है दोस्तों आप भी इस स्वाप्टेर को डाउनलोड कर सकते हैं जहां से मैंने किया वही से और complete रूप से इसका फाइदा उठा सकते हैं दोस्तों अगर उन पहले से खुला हुआ है इसलिए पासवर्ट नहीं मांग रहा है लेकिन आप में मांगेंगे अगर पासवर्ट मांगेंगे आपको इसमें लिख देना है आई एन डी आरे डी एच ए एन यू एसे आच ओके इंद्रधनुस लिख देना है और डेरेक्टली आप इनको खोल प उसके नाम से ही आपको डिस्क्रेप्शन में इस फोल्डर का लिंक भी आपको मिल जाएगा जैसे आप इसको उपन करेंगे पासवर्ट बागेंगे यहां पर आपको दिखाए देंगे या नहीं तो आपको इसके राइट के किलिक करने के बाद एक्सट्रेक्ट फाइल या एक्सट्रेक्ट हैर के उपर भी किलिक कर सकते हैं तो दोस्तों अगली वीडियो में साथ फोल्डर जो बचा हुआ है वो भी मैं आपको दे दूंगा वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हां हमसे जूरे रही है मैं एक तरह एक से टिप् क्लिक्स कम्पीटर के लिएकर अतारा थो